आज के दौर में नदियाँ बहुत प्रदूषित हो गई हैं। लगभग सारी नदियों की सफाई को लेकर कई अभियान चलाए जा रहे हैं। लेकिन मेघालय राज्य में एक ऐसी नदी है जिसे सबसे साफ नदी का टैग मिला हुआ है। इस नदी में नाव पर सवारी करने पर ऐसा लगता है मानो कांच पर नाव चल रही हो। इस नदी का नाम है उमनगोत, अमगोट रिवर, लेकिन यह डॉकी, Dawki River के नाम से प्रसिद्ध है। तस्वीरों में देखिए इस नदी की खूबसूरती और इस जगह की विशेषताएं। पर्यटकों ने इस नदी की कई तस्वीरें अपने सोशल अकाउंट पर शेयर किया है। पर्यटकों द्वारा इसकी तस्वीरें शेयर किए जाने के बाद इस नदी की सोशल मीडिया पर चर्चा होने लगी। लोग ये जानने के लिए उत्सुक हैं कि आखिर यह नदी कौन सी है और सबसे बड़ी बात कि इस नदी की तस्वीर लोगों को अपनी तरफ बेहद आकर्षित कर रही है। इस नदी का नाम है उमनगोत है, लेकिन यह डॉकी, Dawki River नाम से प्रसिद्ध है। ये नदी भारत बांग्लादेश सीमा, इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर के पास एशिया के सबसे स्वच्छ गांव का दर्जा प्राप्त गांव मोइलनोंग, मोलिनोंग से गुजरती है और बांग्लादेश में बहने से पहले ये जयंतिया और Khasi hills, Jaintia and Khasi hills के बीच से गुजरती है। तस्वीरों में आप साफ देख कि ये नदी इतनी साफ है कि इसमें चलने वाली नाव एकदम साफ-साफ पानी के ऊपर तैरता हुआ दिख रहा है। साथ ही नदी के अंदर पाए जाने वाले पेबल और स्टोन्स को भी देखा जा सकता है। इस नदी के भीतर की एक-एक चीज बेहद साफ दिखाई देती है। ये नदी इतनी पारदर्शी है कि आप इसमें खुद को भी देख सकते हैं। 2003 में मोइलनोंग को गॉड्स ओन गार्डन का दर्जा मिला था। यहाँ नदी की साफ सफाई के अलावा एक और चीज सबका ध्यान आकर्षित करती है, वो है कि यहाँ पर 100% साक्षरता है। इस नदी की सफाई भी यहाँ के लोगों के शिक्षित होने का सबूत पेश करती है। इस नदी को देखकर ऐसा लगता है जैसे घर में रखा एक्वेरियम, एक्वेरियम हो। इस नदी के पास के नज़ारे भी अद्भुत हैं। यहाँ पक्षियों की चहचहाहट के साथ नदी में पड़ती सूरज की किरणें बेहद सुकून देने वाली होती हैं और एक प्राकृतिक वातावरण का एहसास दिलाती है। यहाँ का माहौल इतना अच्छा रहता है कि गिरने वाले पानी की आवाज़ को आराम से सुना जा सकता है। नवंबर से अप्रैल तक का मौसम यहाँ घूमने के लिए सबसे उचित है। तो अगर आप भी चाहते हैं प्रकृति की गोद का आनंद लेना तो आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस नदी में बड़ी संख्या में मछलियां भी पाई जाती हैं। सर्दियों में यह नदी और भी सुंदर और साफ हो जाती है। यहाँ आने वाले सभी पर्यटकों से कहा जाता है कि वे किसी भी तरह की गंदगी न फैलाएं, अगर ऐसा करते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है। यहाँ के लोग इस नदी की सफाई का व्यक्तिगत तौर पर ख्याल।